दोनों हाथ ठोड़ी के नीचे। प्रयत्न कीजिए आपका श्वास अंदर ही रहे। अब धीरे धीरे नीचे आना। अब दोनों हाथ जंघाओं के नीचे और दोनों पैरों को एक साथ ऊपर उठाना है। और एक मिनट तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, आधा मिनट रोक के रखना। उठाइए दोनों पैरों को, हाथों से थोड़ा सहारा दे दीजिए और रोक के रखिए थोड़ी देर। घुटने नहीं मोड़िए मेरे भैया, घुटने सीधे, पंजे तने हुए, पैर जंघाओं तक उठे हुए, कमर तक उठे हुए, कमर तक पूरे पैर उठे। नीचे आ जाइए, दोनों पैर मोड़ लीजिए, दोनों तरफ से उठाइए आप, पैर पास में रखिए, खींचिए दोनों तरफ से।
अब नीचे आइए धीरे धीरे, सीधे लेट जाइए। लास्ट आसन कमर के लिए मरकट आसन। अब आराम वाले हैं, आप परेशान मत होइए। घुटने पंजे पास में, दाहिनी तरफ पैर, बाईं तरफ गर्दन। घुटने पर घुटना, एड़ी पर एड़ी, पंजे पर पंजा, गर्दन विपरीत दिशा में। श्वास की गति अब सामान्य। दोनों हाथ कंधों के बराबर खुले हुए, हाथों के हथेलियों का रुख ऊपर की ओर। अब दूसरी ओर से बीच में ले आएंगे पहले, फिर दूसरी ओर से। श्वासों की गति सामान्य रहेगी इसमें। जिधर पैर उससे विपरीत दिशा में गर्दन, सहज होके करना। घुटने पर घुटना, एड़ी पर एड़ी, पंजे पर पंजा, गर्दन विपरीत दिशा में, श्वास की गति सामान्य। वापस आ जाएंगे। घुटने पंजों में फासला, पैर मुड़े हुए लेकिन घुटनों और पंजों से खुले हुए, दोनों हाथ कंधों के बराबर ही रहेंगे, हथेलियां आसमान की ओर खुली हुई, पैरों में करीब एक सवा फीट का फासला। दाहिनी ओर पैरों को झुकाएंगे, दाहिना घुटना जमीन पर आ जाएगा, बायां घुटना दाहिने पंजे के ऊपर, गर्दन विपरीत दिशा में। थोड़ी देर इस स्थिति में ठहरेंगे। श्वास की गति सामान्य। श्वास बाहर छोड़ के रखेंगे तो ज्यादा लाभ होता है। फिर बीच में आ जाएंगे वापस आराम से, फिर दूसरी ओर से।
पुनः वापस आ जाएं सामान्य स्थिति में। पैर दोनों सीधे कर दें, हाथ कंधों के बराबर ही रखें अभी भी। दाहिना पैर उठाएंगे, बाएं तरफ बाएं हाथ के पास लेकर के जाएंगे और बाएं हाथ की पहली अंगुली और अंगूठे से पैर का अंगूठा पकड़ ले अथवा पूरा पंजा ही पकड़ ले। बाएं हाथ के पंजे से दाहिने पैर का पंजा पकड़ लिया, घुटने दोनों ही पैरों के सीधे, गर्दन दाहिनी ओर, जमीन वाला पैर भी सीधा, उसका भी पंजा नीचे तना हुआ और बाएं पैर का भी घुटना सीधा। ऐसे खींच के रखें थोड़ी देर, श्वासों की गति सामान्य। फिर पैर वापस ले आए नब्बे डिग्री पर, फिर जमीन पर लाए धीरे धीरे। ऐसे ही अब बायां पैर उठाए, दाहिनी तरफ लेकर के आए, हाथ के पास पकड़ ले उसके पंजे को, घुटने दोनों ही पैरों की सीधे, जमीन वाला पैर भी सीधा, घुटना सीधा, पंजा तना हुआ, गर्दन बाईं ओर। वापस ले आएंगे पैर को नब्बे डिग्री पर, फिर धीरे धीरे जमीन पर। अब शवासनों के बाद शवासन में विश्राम। पैर सीधे, दोनों पैरों में थोड़ा फासला, पैरों में करीब एक सवा फीट का फासला, हाथ जंघाओं से करीब आधा फीट की दूरी पर, हाथों की हथेलियों का रुख ऊपर की ओर, रिलैक्स कर दें अपने आप को। पैरों को थोड़ा हिला लीजिए, पैर की उंगलियों को, अंगूठों को नीचे दबाइए, पंजे को नीचे दबाइए, थोड़ा घुटनों को हिला लीजिए, ऐसे पैरों को हिला लीजिए, दाएं बाएं उंगलियों को दबाइए, खोलिए, थोड़ा रिलैक्स कर लीजिए, पूरे पीठ को हिला लीजिए, रिलैक्स हो जाए पूरी तरह से। सहज। सब मेरे साथ बोलिए, योगश चित्तवृत्ति निरोधः तदा द्रष्टुः स्वरूपे अवस्थानम तत्र स्थितौ यत्नो अभ्यासः अभ्यास वैराग्याभ्याम तन्निरोधः। महर्षि पतंजलि ने योग सूत्रों में जिस सत्य का संकेत किया है उसका अब अभ्यास करवाते हैं आपको। योग है चित्तवृत्ति निरोध। चित्तवृत्ति निरोध होने पर अपने स्वरूप में हम ठहर जाते हैं। अपने स्वरूप में ठहरने के दो उपाय हैं, एक अभ्यास और एक वैराग्य। अभ्यास का मतलब है अपने स्वरूप में, अपनी निजता में, अपनी पूर्णता में, अपनी दिव्यता में ठहरने का प्रयत्न। और जब हम ऐसा करते हैं तो हमारी आसक्ति हट जाती है, राग हट जाता है, यही वैराग्य है। अभ्यास घटित होने पर वैराग्य तो साथ साथ स्वाभाविक रूप से ही घटित होने लगता है। साक्षी भाव से देह को देखना, हम देखने वाले अलग हैं और दिख रहा है हमें, दिख रहा है ये दृश्य है, इसी को प्रकृति कहा है। प्रकाश क्रिया स्थितिशीलम भूतेन्द्रियात्मकम भूतेन्द्रियात्मकम भोगापुर्गार्थम दृश्य। ये जो दृश्य है इसको देखने वाला दृष्टा दृश्य मात्र शुद्धोपि प्रत्यानुपश्य। एक दृश्य है, एक हम दृष्टा हैं और एक सर्वद्रष्टा, सर्वकर्ता, सर्वनियंता, सर्वेश्वर, सर्वाधार, सर्वशक्तिमान, सर्वज्ञ, सर्वांतर्यामी, सर्वरक्षक परमात्मा। क्लेश कर्म विपाकाशय अपरामृष्टः पुरुष विशेष ईश्वर। योग दर्शन के ये तीन बड़े सत्यों का भी संकेत मैंने साथ साथ किया है। अपने माथे को देखिए, माथा दिखता है आपको बंद आंखों से भी।
स्मृति से दिखता है, क्योंकि आपने आईने में अपने माथे को देखा होगा। माथा सहज, आंखें बंद है और सहज है, ओष्ठ और चेहरा भी सहज, छाती, कंधे, भुजाएं, कोहनियां, हाथ सहज, पेट पीठ भी सहज, पैर भी सहज, पूरा देह सहज, शिथिल। श्वासों पर मन को टिकाना, अपने स्वरूप में उतर जाना, तथा दृष्टि स्वरूप अवस्थाना, अपने स्वरूप में। दृश्य सब विजिबल है, व्यक्त है, प्रत्यक्ष है, मूर्त है, सगुण साकार है। अदृश्य, अमूर्त, अव्यक्त है, निराकार, निर्विकार, निर्गुण। अपने स्वरूप में, अपनी निजता में, अपनी पूर्णता में, अपनी दिव्यता में। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। भगवान ने ज्ञान मुझे पूरा दिया हुआ है, शक्ति, सामर्थ्य, ऐश्वर्य, सुख, शांति है, सब प्रकार की विभूतियों से मुझे ओतप्रोत किया हुआ है। प्रेम, करुणा, वात्सल्य से मेरा हृदय भरा हुआ है। सब सुखों की, सब प्रकार के ऐश्वर्य की, सब प्रकार की दिव्यता की पूर्णता है मुझ में। अपनी पूर्णता में, अपनी अनंतता, असीमता में, अपनी भीतर की अपरिमितता में, unlimited knowledge, prosperity, power, divinity, unlimited love, compassion, unlimited eternal peace. सब कुछ अपने भीतर है, अपने भीतर की दिव्यता में हर पल हमें जीना है। कोई अधूरापन अपने भीतर नहीं है।
कोई अपूर्णता नहीं है, कोई पराधीनता नहीं है। अब दोनों हाथों को ऊपर उठाइए, गरम गरम हथेलियों की ऊर्जा का ऊष्मा कंजन हाथों को रगड़ करके और आंखों पर, चेहरे पर हाथों की ऊर्जा का ऊष्मा कंजन करते हुए बाएं करवट लेते हुए बैठ जाते हैं। कुछ तो सो ही गए पूरे, अच्छी बात है। ऐसे शवासन में नींद भी आ जाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आज आपको सहजता पूर्वक आसनों का अभ्यास करवाया गया। हम अपने भीतर एक अधूरापन, एक अपूर्णता, एक कमी अनुभव करते हैं और उसको पूरा किससे करना चाहते हैं? बाहर की सत्ता से। क्या शब्द बोला? बाहर की संपत्ति से। दूसरा शब्द क्या बोला? बाहर के सम्मान से। तीसरा क्या शब्द बोला? चौथी बात, चौथी बात है भौतिक सुखों से, भौतिक। पांचवी बात संबंधों से, किससे? छठी बात बाहर की सफलता से, बाहर की। और सातवीं बात बाहर के ऐश्वर्य से, बाहर के। इससे हम पूरा होना चाहते हैं। सात शब्द मैंने बोले, क्या क्या शब्द बोले थे? सत्ता, संपत्ति, सम्मान, भौतिक सुख, संबंध, सफलता, ऐश्वर्य। ऐश्वर्य बड़ा शब्द है, इनसे हम पूरा होना चाहते हैं। अरे जब अपने भीतर अधूरापन है ही नहीं तो ये इन बाहर की चीजों से पूरा होने का झूठा सपना क्यों अपने भीतर संजो के रखते हो? न वित्तेन तर्पणीयो मनुष्य। यत् पृथिव्यां व्रीहियवं हिरण्यं पशवः स्त्रियः एकस्यापि न पर्याप्तं तस्मात् त्रिषां परित्यजे।
पूर्णं वर्ष सहस्रं मे विषया शक्तचेतसाः तदपि अनुदिनं तृष्णा मम तेषु उपजायते। न जातु कामः कामानां भोगेन उपशाम्यति हविषा कृष्णवर्तमेव भूयेवाभिवर्धते। आओ अंतर्मुखी हो, अपने भीतर सब कुछ है। क्या बोला? बोलो, अपने भीतर, अपने भीतर अनलिमिटेड नॉलेज, असीम, अनंत, अथाह, अपरिमित, सीमा रहित ज्ञान, सीमा रहित प्रेम करुणा वात्सल्य, सीमा रहित शक्ति, सामर्थ्य, ऐश्वर्य, सुख, सब कुछ अपने भीतर है। जब सब कुछ अपने भीतर सीमा रहित है, असीम है, अनंत है, अपरिमित है, अथाह है, तो फिर अपने भीतर कभी भी कोई अधूरापन नहीं, अपूर्णता अनुभव नहीं करना। और जब सब कुछ अपने भीतर सब कुछ पूरा है, तो फिर यात्रा बाहर की नहीं है, अब यात्रा कहाँ की है? भीतर की। भीतर की यात्रा यह है अध्यात्म। बाहर की यात्रा यह भौतिकता। जो भीतर की यात्रा में पूरा उतर जाता है, बाहर की यात्रा तो उसका बायो प्रोडक्ट है। जो भीतर की यात्रा में पूरा उतर जाता है उसके लिए सत्ता, संपत्ति, सम्मान, भौतिक सुख, संबंध, सफलता, ऐश्वर्य, ये तो उसके लिए खिलौने की तरह होंगे। उसके लिए ये तो मन का बाय प्रोडक्ट होंगे। ये तो उसकी राह में आने वाले एक तरह के उसकी मंजिल में आने वाले पड़ाव होंगे। वो इनके लिए चाह नहीं रखेगा। कहते हैं ना, जो भगवान के रास्ते पर चलता है उसके पीछे तो विभूतियां दौड़ती हैं, सफलताएं दौड़ती हैं। आइए लंबा गहरा श्वास भरते हुए थोड़ी देर भस्त्रिका PRANAYAM. परांचिखानि व्यतृणत् स्वयंभूः तस्मात् परान् पश्यति नान्तरात्मा कश्चिद्धीरः प्रत्यक् आत्मानमैक्षत आवृतचक्षुः अमृतत्वमिच्छन्।
प्रजहाति यदा कामान् सर्वान् पार्थ मनोगतान् आत्मन्येवात्मना तुष्टः स्थित प्रज्ञस्तदा उच्यते। हमें अंतर्मुखी बनना है, स्थित प्रज्ञ बनना है। बाहर का तो बहुत कुछ देखा, अब तो भीतर की रूहानी दुनिया, सुहानी दुनिया, आत्मा का परम ऐश्वर्य, भीतर की परम सत्ता, परम संपत्ति, परम सम्मान, परम सुख, यह है परम संबंध, आत्म संबंध, यह है भीतर की परम सफलता, चरम सफलता, यह भीतर का परम ऐश्वर्य। इसको दिव्य सत्ता, दिव्य संपत्ति, दैवी संपदा इसको कहते हैं। दिव्य सत्ता, दिव्य संपत्ति, दिव्य सम्मान, आत्मसम्मान, दिव्य सुख, दिव्य संबंध, दिव्य सफलता, दिव्य ऐश्वर्य। योग से दिव्य जीवन की प्राप्ति और सारी अविवेकपूर्ण कामनाओं की समाप्ति। कामनाएं पूरी होती है तो हम सुखी अनुभव करते हैं, पूरी ना हो तो हम दुखी हो जाते हैं। इससे परे है ये योग। चलो कपालभाति कर लो। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। अपने भीतर की पूर्णता में जीना, अपने भीतर की दिव्यता में जीना। कपालभाति ऐसे करते रहना। तो चलो एक भजन के साथ करा देते। अभी मैं कह रहा था, इस जीवन और जगत के तीन बड़े सत्य हैं। यूं तो इस जीवन को और जगत को दो शब्दों में पूरा अस्तित्व क्या है? व्यष्टि के रूप में जीवन और समष्टि के रूप में जगत। यही तो दो शब्दों में इस पूरे अस्तित्व का सत्य है। यह है क्या ये पूरा माजरा, ये नजारा?
दो शब्दों में एक जीवन है, एक जगत है, एक जीव है, एक जगत है। ये दो चीजें दिखती हैं हमको। अब इन दो के पीछे न दिखने वाले तीन सत्य हैं। जो दिख रहा है वो तो एक ही है वास्तव में, इसको दृश्य कहें। जो दिख रहा है ये क्या है? दृश्य। देखो पूरा जीवन समझा देते हैं आपको थोड़ी देर में, कपालभाति करते रहो। प्रकाश क्रिया स्थितिशीलम भूतेन्द्रियात्मकम भोगापवर्गार्थम दृश्यम। बोले मेरे साथ, प्रकाश क्रिया स्थितिशीलम, प्रकाश क्रिया स्थितिशीलम भूतेन्द्रियात्मकम भोगापवर्गार्थम दृश्यम। दृष्टा दृश्यमात्रः शुद्धोपि प्रत्यानुपश्यः क्लेशकर्म विपाकाशैः अपरामृष्टः पुरुषविशेषः ईश्वरः स एषः पूर्वेषामपि गुरुः कालेन अनवच्छेदात्। तीन सत्य हैं। एक दृश्य जो दिख रहा है, ये दिख रहा है ना, देखो ऊपर से नीचे तक दिखता है ना, बालों से लेकर के और नीचे तक पूरा दिखने वाला ये दृश्य है। और ये बाहर भी दिख रहा है, ये दृश्य है। एक आत्मा है इसमें, उसको दृष्टा कहा है। योग की भाषा में दृष्टा माने आत्मा। कहते ना योग का लक्ष्य क्या है? बोला मैं का बोध, मैं कौन हूं इसका बोध। महर्षि दयानंद गुरु विरजानंद के पास गए, कपालभाति करते रहिए मथुरा में। दरवाजा खटखटाया, गुरु विरजानंद ने भीतर से आवाज दी, बोले कौन? तो बाहर से दयानंद कहते हैं, यही तो जानने आया हूं मैं कौन हूं। मैं कौन हूं इसका उत्तर है योग। मैं कौन हूं इसका उत्तर है अध्यात्म। महर्षि दयानंद को गुरु विरजानंद ने ज्ञान दिया। व्याकरण शास्त्र से लेकर के वेद शास्त्रों के वैदिक सत्य को, ईश्वरीय ज्ञान को उन तक संप्रेषित किया। गुरु शिष्य परंपरा में दीक्षित होकर के महर्षि दयानंद व्याकरण के वेद शास्त्रों के प्रकांड विद्वान हुए।
ज्ञात इतिहास में पहले व्यक्ति महर्षि दयानंद हैं जिन्होंने वेदों का भाष्य हिंदी में किया, जिन्होंने हमें धर्म अध्यात्म को वैज्ञानिक दृष्टि से देखने का सामर्थ्य दिया। महर्षि दयानंद वो व्यक्ति हैं जिन्होंने ढोंग, आडंबर और पाखंड अंधविश्वास से हमें बाहर निकाला, छुआछूत से हमें बाहर निकाला, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्रों के नाम पर जो लड़ाई हो रही थी उससे बाहर निकाल करके हमें वेदों का उपदेश दिया। मनुर्भव जनया दैव्यम जन्म, अये मनुष्यों तुम सच्चे अर्थों में मनुष्य हो जाओ, सच्चे इंसान बन जाओ। जो सच्चा इंसान बन जाता है फिर उसके जीवन में कोई भेद दृष्टि रहती नहीं है, वो तो सब एक आत्मा के रूप में अपने आप को देखते हैं और एक परमात्मा तत्व की आराधना करते हुए अपने जीवन में सब प्रकार की सफलता और सुख पाते हुए अपना अभ्युदय निश्चय सिद्ध कर लेते हैं। उनका धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष सिद्ध हो जाता है। छुआछूत से हमें बाहर निकाला, पाखंड ढोंग से हमें बाहर निकाला, अंधविश्वासों से हमें बाहर निकाला, स्त्री और पुरुष के भेद से हमें बाहर निकाला और पुरुष प्रधान इस समाज में कहा यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता। महर्षि मनु का उद्घोष, उनका उपदेश और संदेश हमें देकर के बताया और जगाया कि आओ इन सब भेदभाव की दीवारों को तोड़ो, अपने भीतर की दिव्यता को जानो और अपने भीतर के परम तत्व को पहचानो।